Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग थ्री न्यू अपडेट के बारे में बात करेंगे, जिसके बारे में आप सभी स्टूडेंट्स को जानना बहुत जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। सबसे पहले हम लोग टर्म एंड एग्जामिनेशन रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, क्योंकि काफी दिनों से टर्म एंड एग्जामिनेशन रिजल्ट का कोई अपडेट ही नहीं हो रहा था। और हाँ, ये दिसंबर एग्जामिनेशन का ही अभी रिजल्ट का अपडेट चल रहा है, पाँच महीना हो गया, लेकिन अभी भी बहुत से स्टूडेंट्स का रिजल्ट पेंडिंग था, तो जो आज अपडेट कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख लो कि रिजल्ट का जो अपडेट है वो तीन मई तक शो कर रहा है, जो कि पहले तेरह अप्रैल तक शो हो रहा था, यानी कि ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू ट्वेंटी डेज बाद ये अपडेट किया गया है, रिवैल्यूएशन का भी और टर्म एंड एग्जामिनेशन रिजल्ट का भी। तो जितना भी स्टूडेंट्स का रिजल्ट पेंडिंग था वो लोग अपना अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देख लो, मेरे पास जितने भी स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड था उसमें से सिर्फ एक एम टी टी एम जो प्रोग्राम है उसका रिजल्ट अपडेट नहीं किया गया, बाकी सभी स्टूडेंट्स का डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पे देख लो तीस अप्रैल को अपडेट शो कर रहा है बीपीसी वन थ्री, ये स्टूडेंट्स का पेंडिंग था। साथ ही साथ एक और पेपर था M S O E zero zero one, ये जम्मू रीजन का था, फिफ्टी फोर मार्क्स आया है, वन मई को अपडेट किया गया। साथ ही साथ एक और स्टूडेंट्स हैं दिल्ली में है शायद ये रहती हैं, ई एच आई वन का इनका पेपर पेंडिंग था, तीस अप्रैल को ये अपडेट किया गया है। तो इस तरीके से आप लोग भी चेक कर लो अगर आपका रिजल्ट पेंडिंग था तो। और जितने भी स्टूडेंट्स ने रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था तो रिवैल्यूएशन का भी आज रिजल्ट अपडेट कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख लो तीन मई तक शो कर रहा है, तो आप लोग भी अपना अपना रिवैल्यूएशन का रिजल्ट चेक कर लो। यहाँ पे देख लो आज ही एक स्टूडेंट्स का अपडेट किया गया है और भी बहुत से स्टूडेंट्स का मैंने चेक किया, उनका भी रिवैल्यूएशन का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। और मैक्सिमम स्टूडेंट जिनका भी मैंने चेक किया सभी का मार्क्स इंक्रीज हुआ है। इनका पहले चौदह मार्क्स आया था जो कि अभी इंक्रीज होकर ट्वेंटी टू मार्क्स हो गया है। उसी तरीके के एक स्टूडेंट्स का तेईस मार्क्स आया था, उनका इंक्रीज होकर तिरालीस मार्क्स हो गया है। तो आप लोग भी चेक कर लो, देखो आप लोग का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है कि नहीं रिवैल्यूएशन का। अगर मार्क्स इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, जो भी हो, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और जितने भी स्टूडेंट्स का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उनका मार्क्स ग्रेड कार्ड में भी ऐड हो गया है। यहाँ पे ग्रेड कार्ड को भी तीन मई तक अपडेट कर दिया गया है। साथ ही साथ असाइनमेंट के मार्क्स जितने भी स्टूडेंट्स के पेंडिंग थे उनका भी मार्क्स अपडेट कर दिया गया है। तो आप लोग ग्रेड कार्ड का भी चेक कर लो, असाइनमेंट का भी मार्क्स चेक कर लो, Revaluation Result, टर्म एंड एग्जामिनेशन सभी रिजल्ट अपडेट कर दिए गए हैं, तो आप लोग एक मरतबा जरूर चेक कर लो। उसके साथ बाद मैं आप लोग को बताना चाहूंगा Re-Registration को लेकर, हालांकि इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है कि स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से आप लोग को Re-Registration करना है, लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी उसको नहीं देखा है, तो इसलिए मैं आप लोग को फिर से बता दे रहा हूं कि बीएससी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका अभी Re-Registration स्टार्ट नहीं किया गया है, उनका Re-Registration सात मई के बाद स्टार्ट किया जाएगा। पहले बोला गया था कि पच्चीस अप्रैल के बाद स्टार्ट कर दिया जाएगा, लेकिन अभी पच्चीस अप्रैल तक भी स्टार्ट नहीं किया गया, सात मई तक आप लोग का अपडेट कर दिया जाएगा और उसके बाद से आप लोग Re-Registration कर पाओगे। तो अभी जो जो प्रोग्राम का पेंडिंग था वहां पे देख लो, master of social work, integrated BCA MCA और बीएससी स्टूडेंट्स जो ओल्ड पैटर्न के हैं, जिन्होंने जनवरी दो हज़ार उन्नीस सेशन से पहले एडमिशन लिया था, उनका सात मई के बाद Re-Registration स्टार्ट होगा। ठीक है, एग्जाम फॉर्म के बारे में मैं बता दूं कि एग्जाम फॉर्म में आप लोग को पता होगा कि जब शुरू शुरू में एग्जाम फॉर्म स्टार्ट किया गया था उस वक्त एक फैसिलिटी दिया गया था कि अगर आप चाहें तो अपना एग्जाम सेंटर चेंज भी कर सकते हैं, उसके लिए एक अलग सा पोर्टल ओपन होगा फर्स्ट मई से लेकर फाइव मई तक। लेकिन आप लोग को मैं बता दूं कि ये अभी पोर्टल स्टार्ट नहीं किया गया है और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि अभी ये पोर्टल स्टार्ट तो नहीं होगा। तीन में हो गया, अभी स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि ये जो डेट बताया गया था, ये जब फर्स्ट टाइम जब एग्जाम फॉर्म रिलीज किया गया था, जब आप लोग का लास्ट डेट तीस अप्रैल तक ही रखा गया था, तब ये डेट बताया गया था। उस वक्त तो ये भी नहीं पता था कि कोरोना वायरस का इस तरीके से स्केयर हो जाएगा हिंदुस्तान में, तो उस वक्त ये डेट दिया गया था। तो अभी ये जाहिर सी बात है कि ये डेट अभी लागू नहीं होगा और अभी फिलहाल तो ये पोर्टल ओपन नहीं होने वाला है। पंद्रह मई तक लास्ट डेट है, उसको भी एक्सटेंड किया जा सकता है। तो ये पोर्टल अगर अपडेट होगा या स्टार्ट किया जाएगा तो मैं आप लोग को बता दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। लेकिन अभी फिलहाल तो अपडेट नहीं हुआ है और अभी अपडेट नहीं होने वाला है, सेंटर चेंज करने का अलाउ नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो ये जस्ट आप लोग थोड़ा थोड़ा चीज ये चीज देख लो। सो यही सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को ये सभी इन्फॉर्मेशन देने वाला था, क्योंकि बहुत दिनों से काफी रिजल्ट का वेट कर रहे थे स्टूडेंट्स, रिवैल्यूएशन का रिजल्ट का वेट कर रहे थे और ये सब डाउट था जो रेगुलरली कमेंट बॉक्स में पूछे जा रहे थे, इसलिए मैंने इसका इन्फॉर्मेशन दे दिया। एक और बात मैं बता दूं लास्टली कि जितने भी स्टूडेंट्स ने रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया है वो लोग मेक श्योर कि रिवैल्यूएशन का रिजल्ट का वेट ना करे, वो लोग अपना एग्जाम फॉर्म फिलअप कर दे, क्योंकि रिवैल्यूएशन का रिजल्ट डिक्लेयर होने में टाइम लगता है, ठीक है। तो यही सब था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे मेल भी कर सकते हैं या डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video, have an awesome day, thank you so much.